Hello and welcome to Testbook super coaching. तो SSC cgl 2024 का नोटिफिकेशन आ चुका है और 17,000 से ऊपर वैकेंसी आई है, बम्पर वैकेंसीज आई है। मैंने आपको शुरू में भी बोला था कि 15,000 के ऊपर वैकेंसीज आएंगी, लेकिन ये नंबर 17,000 को क्रॉस हो गया है। वैकेंसीज बम्पर है, अच्छे से तैयारी करनी है, सिलेक्शन लेना है इस बार। और मैं आपको cgl 2024 में अप्लाई कैसे करना है उसका पूरा प्रोसेस बताने वाला हूं कि कैसे आपका ओटीआर यानी वन टाइम रजिस्ट्रेशन होगा और कैसे आप अप्लाई करेंगे। वीडियो को ध्यान से पूरा देखना। आपको पता है कि रिसेंटली SSC में कितने फॉर्म जो है वो सिर्फ छोटी-छोटी गलतियों की वजह से रिजेक्ट हुए हैं। तो फॉर्म फिलअप का पूरा वीडियो आपको देखना है। ये 5-10 मिनट जो का वीडियो जो है वो आपके फॉर्म को, आपके एप्लीकेशन को रिजेक्ट होने से बचा सकता है, आपका साल खराब होने से बचा सकता है और आपके कैरियर में एक साल का गैप लाने से बचा सकता है। तो वीडियो ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले आपको SSC की ऑफिशियल वेबसाइट ssc.gov.in पर जाना है। तो देखिए, जो लोग कंफ्यूज हैं तो पुरानी वेबसाइट पे विजिट नहीं करना है, ये ऑफिशियल वेबसाइट है ssc.gov.in, यहां पर विजिट करना है। इसका होम पेज आपको कुछ इस तरह से दिखेगा। यहां पर एक ऑप्शन आ रहा होगा लॉगिन और रजिस्टर, सबसे ऊपर देखिए। तो आपको क्या करना है, आपको जो है वो लॉगिन और रजिस्टर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। ये देखिए, इस पर आपको क्लिक करना है। जब इस पर आप क्लिक करेंगे तो इस तरह का पेज ओपन होगा, इस तरह का पेज ओपन होगा। यहां पर देखिए आपको क्या करना है, ये पेज आपका जो है वो ओपन हो गया है। अब आपको करना क्या है, अगर आप ऑलरेडी रजिस्टर यूजर हैं तो आप यहां पर अपना यूजर नेम पासवर्ड डालिए, लेकिन अगर आप नए यूजर हैं तो आपको यहां पर अपना देखिए new register, new user register now पे क्लिक करना है। जब आप न्यू यूजर रजिस्टर नाउ पे क्लिक करेंगे तो इसका पेज जो है वो कुछ इस तरह से ओपन होगा। यहां पर देखिए आपको, यहां पर देखिए आपको वन टाइम रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन आ रहा है। तो यहां पर कंटिन्यू पर क्लिक करिए। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद आपका पेज ओपन होगा। सबसे पहले आपको पर्सनल डिटेल्स डालनी है। Do you have Aadhaar, yes या नो करना है। अगर आप यस करेंगे तो आपको अपना आधार नंबर डालना है, उसको वेरीफाई करना है। उसके बाद आपको टाइप ऑफ आइडेंटिफिकेशन कार्ड यहां पर बताना है, उसका नंबर डालना है, जो भी आपका कार्ड है उसका नंबर बता दीजिए, ठीक है। अगर आधार नहीं दिया तो ये करना है, आधार अगर आपने दे दिया तो ये नहीं फिल करना आपको, ठीक है। उसके बाद कैंडिडेट का नाम मैट्रिकुलेशन है, 10वीं की मार्कशीट के आधार पर यहां पर आपको डालना है। नाम से पहले मिस्टर, मिसेज, श्री, श्रीमती कुछ भी नहीं लगाना है। फिर have you ever change name, क्या आपने अपना नाम कभी बदला है, यस या नो में आंसर कीजिए। अगर बदला है यस करते हैं तो नया नाम बताइए, यानी बदला हुआ नाम, उसको वेरीफाई कीजिए। उसके बाद अपना जेंडर सिलेक्ट आपको करना है, देन आपको अपना जेंडर वेरीफाई करना है। फिर आपको डेट ऑफ बर्थ डालनी है। आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो आपके मैट्रिकुलेशन यानी 10वीं के सर्टिफिकेट से मैच होनी चाहिए। देन आपको अपने फादर का नाम डालना है, उसको वेरीफाई करना है। आपके फादर का नाम, आपकी डेट ऑफ बर्थ जो है वो सब कुछ आपके मैट्रिकुलेशन के मार्कशीट से मैच होनी चाहिए।
ठीक है। उसके बाद आपको मदर का नाम डालना है, ये भी आपके मैट्रिकुलेशन से मैच होना चाहिए। उसके बाद अपनी मैट्रिकुलेशन यानी 10वीं की डिटेल डालनी है, ठीक है। बोर्ड का नाम बताइए, उसको वेरीफाई कीजिए, अपना रोल नंबर डालिए, उसको वेरीफाई कीजिए, ईयर ऑफ पासिंग बताइए, उसको वेरीफाई कीजिए, highest level of educational qualification आपको यहाँ पर डालना है, आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है, अपनी ईमेल आईडी यहाँ पर जो है वो आपको डालनी है, आपको रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पर मिल जाएगा। फिर कंटिन्यू पर आपको क्लिक करना है। कंटिन्यू पर क्लिक करने का आपको यहाँ पर क्या करना है, लॉगिन करना है। रजिस्ट्रेशन नंबर पासवर्ड डाल के जो है आपको यहाँ पर लॉगिन करना है। तो साइन इन या लॉगिन पर क्लिक कर दीजिए। साइन इन या लॉगिन पर क्लिक करने के बाद आपको नया पासवर्ड यहाँ पर डालना है। पुराना पासवर्ड जो आपको मिला है उसको डालिए, फिर नया पासवर्ड जो है डालिए, उसको कंफर्म कीजिए। आपका पासवर्ड जो है वो मिनिमम 8 करेक्टर का होना चाहिए, उसमें एक अपर केस, एक लोअर केस, एक नंबर और एक स्पेशल करेक्टर जैसे कि एट द रेट या डॉलर का साइन, ये होने चाहिए, ठीक है। ये आपको डालने हैं। फिर सिक्योरिटी क्वेश्चन जो है वो आपको सिलेक्ट करना है, उसका आंसर करना है। सिक्योरिटी क्वेश्चन 2 सिलेक्ट करना है, उसका आंसर करना है। फिर सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है। सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद जो है वो आपका यहाँ पर वन टाइम रजिस्ट्रेशन का एडिशनल डिटेल आ जाएगा, जिसमें अपनी कैटेगरी बताइए, नेशनलिटी बताइए, विजिबल आइडेंटिफिकेशन मार्क जो है वो यहाँ पर आपको बताना है। विजिबल आइडेंटिफिकेशन मार्क का मतलब ये होता है कि आपके कोई आइडेंटिफिकेशन मार्क हो, जैसे यहाँ पर जो है मैंने लिखा है इंजरी मार्क ऑन फोरहेड, आपके कोई चोट का निशान हो, कोई बर्न मार्क हो, कोई मोल मार्क हो, वो यहाँ पर आपको बताना होता है, ठीक है। ये आपको फिल करना है। उसके बाद देखिए आपको आपका परमानेंट एड्रेस जो है वो डालना है। जो आपका परमानेंट एड्रेस है वो डालिए, अपना address, house number, street, state, union territory, district, pin code, ये सारी डिटेल्स जो है वो यहाँ पर आपको फिल करनी है। फिर आपका is present address same as permanent address, क्या आपका प्रेजेंट और परमानेंट एड्रेस सेम है, यस या नो में आंसर कीजिए। यस करते हैं तो आपका सेम एड्रेस फिल हो जाएगा, नो करते हैं तो आप मैनुअली फिल कर सकते हैं। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करिए। सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद जो है आपका वन टाइम रजिस्ट्रेशन का डिक्लेरेशन आएगा। I agree पर टिक करिए, उसका प्रीव्यू ले लीजिए, डिक्लेरेशन पे टिक करिए, डिक्लेयर पे टिक करिए। आपको देखिए यहाँ पर जो है डिक्लेयर कर दिया। उसके बाद देखिए आपको लाइव एग्जामिनेशन दिख रहे हैं यहाँ पर, तो आपका सीजीएल जो है 24 जून से शुरू हो गया, 25 जुलाई तक जो है रजिस्ट्रेशन ओपन रहने वाला है। अप्लाई पर क्लिक करिए। अप्लाई पे क्लिक करने के बाद आपको जो है एक यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस आएंगे, उनको अच्छे से पढ़ लीजिए। फिल फॉर्म पे क्लिक करिए। फिल फॉर्म पे क्लिक करेंगे तो सबसे पहले देखिए आपने जो फिल ऑलरेडी करा हुआ है वो डिटेल्स यहाँ पर आ जाएंगी। स्क्रॉल करके नीचे आइए, नेक्स्ट पर क्लिक करिए। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद अब आपको क्या करना है, अपनी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की डिटेल्स डालनी है। यहाँ पर हाईएस्ट एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, फिर details of qualifying educational qualification डालनी है। आपका ईक्यू स्टेटस डालना है, यहाँ पर पास या अपीयरिंग वो बताना है, पासिंग ईयर बताना है, हाँ स्टेट बताना है आपको यूनिवर्सिटी का जहां से आपने किया है ग्रेजुएशन, ठीक है। उसके बाद आपको यूनिवर्सिटी का नाम बताना है, अपना रोल नंबर बताना है, परसेंटेज बताना है, सीजीपीए था तो वो बता दीजिए। सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करिए। सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद एडिशनल इन्फॉर्मेशन में क्या क्या डालना है, क्या आप एक्स सर्विसमैन है, यस या नो में आंसर कीजिए। अगर यस करते हैं तो आप एज रिलैक्सेशन ले रहे हैं या नहीं वो आपको बताना है, ठीक है। फिर उसका do you want to make your personal information available for accessing job opportunities in term of DOPNTs ओ एम नंबर ये दिया हुआ है, तो यस या नो में आंसर कर दीजिए। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करिए। सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, एग्जाम सेंटर की प्रेफरेंस देनी है, प्रेफरेंस वन टू थ्री इस तरह से आपको देनी है। फिर क्या आप ऐसे पर्सन हैं जिनको 40% का बेंचमार्क डिसेबिलिटी है, यस या नो में आंसर कीजिए। ये आपके सारी डिसेबिलिटी जुड़े हुए सवाल है यहाँ पर, ठीक है। फिर स्काइप की सर्विस आपको चाहिए नहीं, वो आप बताइए। फिर are you also applying for post of junior statistical officer, yes या नो में आंसर कीजिए, ठीक है। क्या आपको एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो है वो आपके पास है स्टैटिस्टिकल ऑफिसर के लिए, जूनियर स्टैटिस्टिकल ऑफिसर के लिए, यस या नो में आंसर कीजिए, ठीक है। क्या आप स्टैटिस्टिकल इन्वेस्टिगेटर ग्रेड टू में अप्लाई कर रहे हैं, यस या नो में आंसर करना है। उसकी क्वालिफिकेशन आपके पास है या नहीं वो आप बताइए। सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करिए। सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपको फोटो सिग्नेचर जो है वो यहाँ पर अपने अपलोड करने हैं, कैप्चर कर लीजिए उनको लाइव, या फिर एक क्यूआर कोड करके स्कैन करके जो है फोटो आप जो अपनी अपलोड कर सकते हैं। लाइव फोटो आपको कैप्चर करनी होगी, ठीक है, ठीक है। उसके बाद देखिए फोटो वगैरह आपने अपलोड कर दी, देन आपको डिक्लेयर, आपके फॉर्म का प्रीव्यू आएगा, डिक्लेरेशन आएगा, आई एग्री पर टिक करिए, कैप्चर डालिए, सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करिए, पेमेंट पेज पर आप जाएंगे, पेमेंट कंप्लीट कीजिए। पेमेंट कंप्लीट होने के बाद जो है आपका रजिस्ट्रेशन जो है वो हो जाएगा, आप उसको रजिस्ट्रेशन का जो है प्रिंट आउट वगैरह ले सकते हैं। तो ये पूरा तरीका है अप्लाई करने का, कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं SSC cgl में। तो सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो मैंने आपको यहाँ पर बता दी है। फिर भी आपके मन में कोई डाउट है, कोई सवाल है, तो आप जो है डायरेक्ट मेरे टेलीग्राम पे जुड़ जाइए, इस क्यूआर कोड को स्कैन करिए। मेरे टेलीग्राम चैनल का नाम है Anurag sir Testbook. यहाँ पर जो है मैं आपके सारे सवालों के जवाब दे दूंगा। और तैयारी में लग जाइए दोस्तों, ये अपॉर्चुनिटी मिस नहीं करनी है। सत्रह हजार प्लस वैकेंसीज दोबारा कब आएंगी किसी को नहीं पता है। और सुपर कोचिंग जो है वो आपकी तैयारी को बेहतर बनाने के लिए जो है हमेशा आपके साथ है। सुपर कोचिंग पर देखिए सीजीएल के लिए देखिए बेहतरीन तैयारी हो रही है। आपको हर एग्जाम का जो है अलग से जो है कोर्स मिलता है, लेकिन सीजीएल जो है उसका भी कोर्स आपको यहाँ पर मिल जाएगा। देखिए SSC CGL guaranteed selection programme भी आ गया है, जिसमें आपको 12 महीने का कोर्स जो है वो आपको मिल रहा है मिनिमम प्राइस पर। ये देखिए इसमें आपको सब कुछ मिलेगा, live classes, doubt session, revision session, study session, mock test, practice questions, India के बेस्ट टीचर्स आपको मिलेंगे। आपकी तैयारी ऐसी होगी कि आपका सिलेक्शन जो है बहुत ईजी हो जाएगा। और प्राइस देखिए आपका यहाँ पर बिल्कुल मिनिमम प्राइस पे ही आपको मिल रहा है, ठीक है। कोई भी सुपर कोचिंग आप लेंगे आपको कूपन कोड लगाना है Anurag, A N U R A G, ठीक है। और एक आपका यहाँ पर देखिए सारे कोर्स मिल रहे हैं, अनुराग कूपन कोड लगा के आपको लेना है। कूपन कोड क्या लगाना है, S Anurag, A N U R A G, ये कूपन कोड लगाएंगे आपको मिनिमम प्राइस में सुपर कोचिंग मिल जाएगा। तो जल्दी जाइए और मॉक टेस्ट और पीवाईपी लगाइए। पास प्रो के साथ आप सारे एग्जाम्स के मॉक टेस्ट और पीवाईपी लगा सकते हैं। एक साल का पास प्रो 529, दो साल का 699। डिस्काउंट के लिए अप्लाई कूपन जाइए, कूपन कोड लगाइए Anurag pass, A N U R A G P A double S, और आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। ये देखिए एक साल का पास प्रो 465, दो साल का 615 रुपए का, ठीक है। तो ये ऑफर जो है उनका लाभ आपको लेना है। और कूपन कोड मैं आपको फिर से बता दूं, जब आप सुपर कोचिंग लेंगे तो कूपन कोड लगाना है Anurag, A N U R A G, ये कूपन कोड लगा के आपको सुपर कोचिंग में एनरोल करना है, आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। चलिए अब सेशन को खत्म करते हैं, आपसे फिर मुलाकात होगी। टिल देन आप लोग अपनी एग्जाम प्रिपरेशन और अपडेट के लिए सुपर कोचिंग के साथ बने रहिए।